सिवाजी महाराज के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा पर क्या आप जानते हैं उनके पास कौन-कौन सी तलवार है थी? उन तलवारों का क्या इतियास रहा है? तो आज हम इनी बात पे सर्चा करेंगे दरसल चत्रपती सिवाजी महाराज के पास तीन अनूठी तलवार थी भवाणी, जगदंबा और तुलजा उनमें से भवाणी तलवार को लेकर हमारे देश में बहुत ही भरम फिलाए गया है कि ये तलवार इंगलेंड के म्यूजेम में रखी हुई प्रवतलवार भवानी नहीं दरसल बात यही कि साथ मार्स 1669 के दिन सिवाजी कौकन के दोरे पर थी इसी समय उनके सेनापती अमबाजी सावंद ने एक स्पेनी जहाज पर आक्रमन किया था और जहाज में से उन्होंने पोटूगी सेनापती डिवोग फन्नांडिस की एक बेहत खुबसूरत तलवार पाई इसके ठीक बात 16 मार्स को सिवाजी महास सिवरात्री पर सब्त कोटे सर मंदिर पर आए यहां बाजी सावंद के बेटे कृष्णा जी ने सिवाजी को ये तलवार बेट दी थी सिवाजी को ये तलवार बहुत ही पसंद आए उन्हें इसकी लंबाए और कम वजन बहुत ही ज्यादा पसंद आए और उन्हें इस तलवार को भवानी नाम दिया आपको बता दे कि इस तलवार की लंबाई साड़े चार फिट थी सिवा जी ने इसके बदले में कृष्णा जी को तीन सो सोने के सिक्के भेट में दी गोल्ड इंडेक्स के मताबिक एक सिक्के की किमत लगबग दो लाक से भी ज्यादा आके गई इस हिसाब से इस तलवार की किमत साथ करोड से भी ज्यादा आके गई थी जब मराठो और मुगलों के आमने सामने लड़ाय होती थी तो मुगल अपने लंबे कत के चलते फाइदे में रहते थी और मराठा सैनिकों के उंचाई सामान ये हुआ करती थी और छोटी तलवारों से वे दुस्मन पर ठीक से प्रहार नहीं कर पाते थे इस समझ से एक हल उसे भवानी तलवार में दिखाई दिया सिवाजी अपने सैनिकों के लिए भवानी जैसे हजारों तलवारे बनवाना चाहते थे इसलिए उन्होंने कांतरास्ट ये टेंडर जारी किया स्पेन के राजा ने ये टेंडर बरा और ये तलवार ये स्पेन के मैडरिट के छोटे से गाउंट टोलेडों में बनाई गी टोलेडों में आज भी तलवारे बनाई जाती है स्पेन का राजा इस समझोते से बेहत खुस हुआ उसने इसके बदले में सिवा जी को ऐसे ही रतना जड़ी तलवार बैट दी इसमें मानिक के जड़े हुए थे इसी तलवार को सिवा जी ने जगदंबा नाम दिया मराठा सम्मान के प्रतिक ये तीनों तलवारों में से बवानी और तुलजा 200 सालों से भी अधिक समय से लापता और जगदंबा तलवार इंग्लेंड के म्यूजेम में रखे हुई ये तीनों तलवारों को भारत लाने के लिए लंबे समय से प्रयास जारी महारास्टा के प्रोफेसर नाम देवराव जादव ने बवानी तलवार जैसे ही दिखने वाली उनकी एक हुबहु प्रतिक्रूती तयार करवाई इस तलवार को बनाने में करीबन 4 लाख रुपे की लागत आई रंग रूप और कद काठी में ये तलवार हुबहु भवानी तलवार की तरह ही दिखाए दे थी कुछ समय पहले इस तलवार को पूरे महाराश्टा में प्रदर्शित किया गया था तो यह था सिवाजी महाराज की तीनों तलवारों का इतियास असा करता हूँ जानकर यह अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें सेर करें अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले जहीन वंदे मात्रम